Students, welcome to my YouTube channel maths with Amar Jha. आज का इस वीडियो में हम दिनांक 21 अगस्त 2023 का मिशन गणित के तहत कक्षा नाइन्थ का कार्यपत्रक लेकर के उपस्थित हूँ। हमारा टॉपिक है रेखाएँ व कोण, that means chapter number छः आपकी बुक का। विषय है रेखाओं का प्रतिच्छेदन व शीर्षाभिमुख कोण। अब देखिए वीर और विनी के बीच बातचीत है इस worksheet में। वीर, क्या तुम जानते हो शीर्षाभिमुख कोण क्या होते हैं? हाँ विनी, जब दो रेखाएँ एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है तो जो शीर्ष है, शीर्ष जहाँ पे जो दोनों प्रतिच्छेद करती है तो वहाँ पे प्रतिच्छेदन के कारण बनने वाले विपरीत कोण, यानी इसके विपरीत ये कोण और इसके विपरीत ये कोण, ये शीर्षाभिमुख कोण कहलाएगा। वीर, क्या आप शीर्षाभिमुख कोण के उदाहरण, फिर एक बार शीर्षाभिमुख कोण के बारे में देखिए। जब दो रेखाएँ एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है तो प्रतिच्छेद के कारण बनने वाली जो कोण है, विपरीत कोण है, यानी इसके विपरीत ये कोण, वो शीर्षाभिमुख कोण कहलाता है। इसी तरह इसके विपरीत ये कोण शीर्षाभिमुख कोण कहलाएगा। अब शीर्षाभिमुख कोण के कुछ उदाहरण, तो देखिए शीर्षाभिमुख कोण के उदाहरण पर चर्चा कर दैनिक जीवन से संबंधित, जैसे आपने टेबल के नीचे आपने देखा क्रॉस लगा हुआ है, तो ये कोण शीर्षाभिमुख कोण बनाता है, कैंची शीर्षाभिमुख कोण बनाता है, ऐसे ही ये वाला भी शीर्षाभिमुख कोण बनाता है। यहाँ पे कह रहा है नीचे दी गई आकृति में कोण एक और तीन शीर्षाभिमुख कोण है, ये एक और तीन, इसी तरह दो और चार भी शीर्षाभिमुख कोण हो गए। जब दो रेखाएँ प्रतिच्छेद करती है एक बिंदु पर, तो इस प्रकार बने शीर्षाभिमुख कोण बराबर होता है, यानी कोण एक का मान जितना होगा कोण तीन का भी उतना ही मान होगा। आप खुद अलग-अलग एंगल से इसको आप चाँद से माप सकते हैं। तो कोण एक, कोण एक बराबर में कोण दो, मतलब कोण एक बराबर में कोण तीन और कोण दो बराबर में कोण चार। तो इस प्रकार हमने सीखा शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं। उम्मीद है समझ में आओगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।